क्या किसी राज्य में एक साथ दो मुख्यमंत्री हो सकते हैं? जाहिर सी बात आप कहेंगे नहीं, क्योंकि संवैधानिक रूप से भी ऐसा संभव नहीं है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि हमारे देश में एक ऐसा राज्य भी है जहां एक बार एक साथ दो दो मुख्यमंत्री पद पर आसीन थे, और वो भी देश के सबसे बड़े राज्य उत्तर प्रदेश में। देश बारहवीं लोकसभा चुनाव की तैयारी में था, लेकिन उत्तर प्रदेश में सियासत की कुछ अलग ही खिचड़ी पक रही थी। जब सभी राजनीतिक दल अपने चुनाव प्रचार में लगे, लेकिन एक शख्स संवैधानिक पद पर बैठे खुद सियासी शतरंज की बिसात पर प्यादा बन रहा था। संवैधानिक पद पर बैठे उस आदमी का नाम था रोमेश भंडारी। भंडारी उस वक्त उत्तर प्रदेश के राज्यपाल थे और लखनऊ का विशाल राजभवन उनका आशियाना हुआ करता था। उत्तर प्रदेश की सीटों पर चुनाव हो चुका था, लेकिन कई सीटों पर 22 फरवरी को वोटिंग होनी थी। 22 फरवरी को होने वाले चुनाव में लखनऊ से अटल बिहारी वाजपेयी, संभल से मुलायम सिंह यादव और बागपत से अजीत सिंह जैसे दिग्गजों की चुनावी किस्मत का फैसला होना था। लेकिन असल सियासत तो उससे एक दिन पहले यानी 21 फरवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे की रात को हो रही थी।
और देखिए, 21 फरवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे का दिन उत्तर प्रदेश के विधायी इतिहास में बेहद ही नाटकीय रहा है। और इस पूरे जो घटनाक्रम की बात की जाए, जिस तरीके से उस वक्त उत्तर प्रदेश के राज्यपाल हुआ करते थे रोमेश भंडारी, मुख्यमंत्री कल्याण सिंह थे, लेकिन 21 फरवरी का दिन अहम था क्योंकि उस दिन मायावती ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कहा कि कल्याण सिंह की सरकार ने अपना बहुमत खो दिया है सदन में। उसके बाद यहाँ पर गतिविधियां शुरू हुई, हलचल शुरू हुई।
उत्तर प्रदेश में उन्नीस सौ छियानवे में विधानसभा चुनाव हुए थे, लेकिन किसी पार्टी को बहुमत नहीं मिला। बाद में बीजेपी और बहुजन समाज पार्टी ने मिलकर तय किया कि हम गठबंधन करेंगे और छः छः महीने मुख्यमंत्री पद एक दूसरे दल के पास होगा। पहले छः महीने मायावती रही, दूसरे छः महीने जब उन्हें होना था तो उन्होंने कई शर्तें लगाई। बाद में उन्होंने समर्थन विड्रा किया, लेकिन बसपा पार्टी में टूट हुई, कांग्रेस में टूट हुई और कल्याण सिंह को बहुमत मिल गया और वो मुख्यमंत्री बन गए।
उस दिन उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री कल्याण सिंह चुनाव प्रचार के सिलसिले में गोरखपुर में थे, तो वहीं बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष राजनाथ सिंह लखनऊ में पार्टी की जीत के दावे को लेकर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। इन सब के बीच एक प्रेस कॉन्फ्रेंस और हो रही थी, जिसमें प्रेस से मुखातिब थी बीएसपी की तत्कालीन उपाध्यक्ष मायावती। मायावती प्रेस कॉन्फ्रेंस में दावा कर रही थी कि मेरे संसदीय क्षेत्र अकबरपुर का चुनाव हो चुका है और अब मैं अपना पूरा ध्यान कल्याण सिंह सरकार के खात्मे पर लगाऊंगी, जिसने करीब पांच महीने पहले मेरी पार्टी को गलत तरीके से तोड़कर बहुमत हासिल किया था। इसके बाद दोपहर दो बजे मायावती अपने विधायकों के साथ जनता दल के विधायकों अजीत सिंह की किसान कामगार पार्टी के विधायकों और सरकार का समर्थन कर रही लोकतांत्रिक कांग्रेस पार्टी के विधायकों को लेकर राजभवन पहुंच गई। इसके बाद मायावती ने लोकतांत्रिक कांग्रेस के नेता और कल्याण सिंह सरकार में मंत्री jagdambika pal को आगे कर दिया और राज्यपाल रोमेश भंडारी से कहा कि इन्हें यहां मौजूद सभी दलों के विधायकों का समर्थन प्राप्त है, इसलिए आप राज्य की कल्याण सिंह सरकार को बर्खास्त कर इन्हें मुख्यमंत्री पद की शपथ दिलवाएं। इसकी थोड़ी देर बाद तत्कालीन रक्षा मंत्री मुलायम सिंह यादव का भी बयान आ गया। उनकी पार्टी भी जगदम्बिका पाल का समर्थन करने लगी। थोड़ी देर में समाजवादी पार्टी ने पाल के समर्थन की चिट्ठी भी राजभवन पहुंचा दी।
और वो बड़ा अहम दिन था क्योंकि खुद कल्याण सिंह उस वक्त गोरखपुर में चुनाव प्रचार में गए हुए थे। जैसे उन्हें सूचना मिली, सारे कार्यक्रम बीच में छोड़कर लखनऊ आए। शाम से ही उन्होंने राज्यपाल को समझाने की कोशिश की, उन्हें एस आर बोम्मई केस का हवाला दिया, लेकिन राज्यपाल को उस वक्त कोई फर्क नहीं पड़ा।
इन सब के बीच आनन फानन में राजभवन पहुंचे सीएम कल्याण सिंह ने राज्यपाल रोमेश भंडारी से बहुमत साबित करने के लिए समय मांगा। इसके लिए उन्होंने बोम्मई केस का हवाला भी दिया, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि किसी भी राज्य सरकार को बहुमत है या नहीं, इसका निर्णय राजभवन में नहीं बल्कि विधानसभा में होना चाहिए। लेकिन रोमेश भंडारी ने कल्याण सिंह की मांग को अनसुना कर दिया और 21 फरवरी की रात करीब दस बजकर सोलह मिनट पर कल्याण सिंह सरकार को बर्खास्त करके जगदम्बिका पाल को मुख्यमंत्री पद की शपथ दिला दी। पाल के साथ-साथ चार और मंत्रियों नरेश अग्रवाल, राजाराम पांडे, बच्चा पांडे और हरिशंकर तिवारी को भी मंत्री बनाया गया। लोकतांत्रिक कांग्रेस के अध्यक्ष रहे और कल्याण सिंह सरकार में मंत्री रहे नरेश अग्रवाल को डिप्टी सीएम बनाया गया। राजभवन से लेकर सरकार में शामिल होने वाले लोग इस दौरान इतनी हड़बड़ी में रहे कि शपथ ग्रहण के बाद रस्मी तौर पर होने वाला राष्ट्रगान भी नहीं हुआ।
21 फरवरी को जिस समय जगदम्बिका पाल को मुख्यमंत्री की शपथ कराई गई थी राज्यपाल के द्वारा, उस समय करीब साढ़े दस बज रहे थे और साढ़े दस बजे से लेकर अगले इकतीस घंटे तक वो मुख्यमंत्री पद पे रहे। लेकिन उनकी जो मुख्यमंत्री का जो ताकत होती है वो प्रयोग करने नहीं पा रहे थे। वजह ये थी कि जिस तरीके से सरकार बनी थी, ज़्यादातर अधिकारियों और कर्मचारियों सभी को ये उम्मीद थी कि कल्याण सिंह की वापसी होगी।
रात को 10 बजे सबको हैरत में डालते हुए कल्याण सिंह सरकार को बर्खास्त किया गया और जगदम्बिका पाल को शपथ दिला दी गई मुख्यमंत्री पद की। उस वक्त उनके साथ बच्चा पाठक थे, राजा राम पांडे भी थे, हरिशंकर तिवारी थे और उप मुख्यमंत्री पद दिया गया नरेश अग्रवाल को, जो लोकतांत्रिक कांग्रेस के मुखिया थे।
22 फरवरी को लखनऊ समेत देश के कई हिस्सों में लोकसभा के चुनाव के लिए वोटिंग हो रही थी। अटल बिहारी वाजपेयी ने भी लखनऊ में अपना वोट डाला और वोट डालने के बाद वो स्टेट गेस्ट हाउस में ही राज्यपाल रोमेश भंडारी के खिलाफ आमरण अनशन पर बैठ गए। उधर दिल्ली में तत्कालीन राष्ट्रपति के आर नारायणन ने प्रधानमंत्री इंद्र कुमार गुजराल को पत्र लिखकर लखनऊ के घटनाक्रम और उसमें रोमेश भंडारी की भूमिका पर असंतोष जाहिर किया।
उत्तर प्रदेश के तत्कालीन राज्यपाल रोमेश भंडारी चाहते थे कि यहाँ राष्ट्रपति शासन लागू कर दिया जाए, लेकिन इसके लिए राष्ट्रपति के आर नारायण तैयार, तैयार नहीं थे और उन्होंने सरकार बर्खास्त करने से भी मना किया था। उस समय मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री थे देश में इंद्र कुमार गुजराल, और एक पत्र राष्ट्रपति ने प्रधानमंत्री को लिखा था कि गवर्नर ने उनकी बात माने बगैर जो है बात नहीं मानी और एक चुनी हुई सरकार को बर्खास्त कर दिया। ये घटनाक्रम ऐसा है कि उत्तर प्रदेश की जो सियासत है उसकी एक सच्चाई बयान करता है।
लेकिन असली ड्रामा तो लखनऊ सचिवालय में चल रहा था। सचिवालय के सीएम चैम्बर में सुबह सुबह जगदम्बिका पाल आकर जम गए। वहीं दूसरी तरफ बर्खास्त सीएम कल्याण सिंह भी सीएम दफ्तर पहुंचे, लेकिन उनके सचिवालय पहुंचने का कोई फायदा नहीं था, क्योंकि उस वक्त संवैधानिक रूप से जगदम्बिका पाल ही मुख्यमंत्री थे। लेकिन कल्याण सिंह भी इतनी जल्दी हार मानने वाले नेताओं में ना थे। उन्होंने कोर्ट का रुख किया। कल्याण सिंह सरकार के मंत्री रहे नरेंद्र सिंह गौड़ ने 22 फरवरी को इलाहाबाद हाईकोर्ट में याचिका दाखिल कर मांग की कि राज्यपाल रोमेश भंडारी के एक्शन को असंवैधानिक करार दिया जाए और कल्याण सिंह सरकार को फिर से बहाल कर दिया जाए। इस याचिका पर सुनवाई करते हुए हाईकोर्ट ने जगदम्बिका पाल की सरकार को अवैध करार दिया और साथ ही कल्याण सिंह सरकार को बहाल करने का आदेश दिया। हाईकोर्ट के आदेश के साथ ही अटल बिहारी वाजपेयी ने भी अपना अनशन समाप्त कर दिया।
अगले ही दिन नरेंद्र गौड़ थे, वो जो कल्याण सिंह सरकार में मंत्री थे, उन्होंने हाईकोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया। हाईकोर्ट ने अगले दिन सुनवाई करते हुए तीन बजे दोपहर में, यानी एक दिन बाद तेईस तारीख को ही हाईकोर्ट ने फैसला दे दिया कि कल्याण सिंह की बर्खास्त बर्खास्त जो किया गया है वो बिल्कुल गलत है और जगदम्बिका पाल को मुख्यमंत्री नहीं बनाया जा सकता है।
लेकिन इतने भर से भी कल्याण सिंह को मुख्यमंत्री की कुर्सी नहीं मिली, क्योंकि इस बार सुप्रीम कोर्ट जाने की बारी थी जगदम्बिका पाल की। लेकिन उससे पहले ही उन्हें एक बड़ा झटका लगा। लोकतांत्रिक कांग्रेस के नरेश अग्रवाल और हरिशंकर तिवारी अब कल्याण सिंह खेमे में आ चुके थे। जगदम्बिका पाल की तो हालत ऐसी हो गई थी कि उन्हें सचिवालय की कुर्सी पर बैठने के दौरान पानी मांगने पर भी घंटे बाद तक पानी दिया जाता, साथ ही नाश्ता मांगने पर दोबारा पानी का गिलास सामने रख दिया जाता। इसके पीछे ये वजह थी कि 23 फरवरी को हाईकोर्ट का आदेश आने के बाद सचिवालय का एक अदना सा कर्मचारी भी उन्हें सीएम मानने को तैयार नहीं था।
तेईस फरवरी की शाम तो ऐसा भी हुआ जब जगदम्बिका पाल ने नाश्ता मांगा तो उन्हें कुछ बिस्किट दे दिए गए। जब पाल ने इस पर सवाल किया तो उनके स्टाफ ने कहा, साहब, कल्याण सिंह जी का जो नाश्ता बच गया था वही आपको दिया है।
दिलचस्प भी वाक़ये हुए। आर एस माथुर जो क्राफ्ट्स ऑफ पॉलिटिक्स उन्होंने एक पुस्तक लिखी, उस पुस्तक में उन्होंने सीधे तौर से लिखा कि कई जो दिलचस्प पहलू हुए थे कि जगदम्बिका पाल मुख्यमंत्री पद की कुर्सी पर बैठे जरूर, लेकिन बीजेपी के कई विधायक चाहते थे कि उनको कुर्सी से हटाया जाए। जबरन हटाने के लिए भी कल्याण सिंह भी वहां पर पहुंचे हुए थे, लेकिन जगदम्बिका पाल को तो खुद वहां के जो मुख्यमंत्री के दफ्तर के लोग थे, कर्मचारी, वो मुख्यमंत्री मानने को तैयार नहीं थे। वहां तक, यहाँ तक कि जब उन्होंने पानी मंगाया तो कहा जाता है कि उस वक्त एक घंटे देर से उनको पानी दिया गया। नाश्ते के लिए कहा गया, उसमें भी हिला हवाली की गई, उन्हें कुछ बिस्कुट दिए गए, लेकिन वो बिस्किट उनके बाद में जब उन्होंने नाराजगी जताई तो उनसे कहा गया कि ये मुख्यमंत्री कल्याण सिंह के नाश्ते का बचा हुआ है और वही उनको दिया गया है।
तो ये तो हालत हो गई थी मुख्यमंत्री जगदम्बिका पाल की। खैर, 24 फरवरी को उनकी याचिका पर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई। सुप्रीम कोर्ट के सामने भी अजीब स्थिति थी। एक तरफ राज्य के संवैधानिक पद पर बैठे राज्यपाल का आदेश था तो दूसरी तरफ हाईकोर्ट का फैसला। सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में कहा कि अगले 48 घंटे में कैमरे की निगरानी में सदन में कंपोजिट फ्लोर टेस्ट होगा। तब तक के लिए दोनों ही नेताओं के साथ मुख्यमंत्री जैसा व्यवहार होना चाहिए, लेकिन कोई भी नीतिगत फैसला कंपोजिट फ्लोर टेस्ट के बाद ही होगा। कंपोजिट फ्लोर टेस्ट का मतलब है कि दोनों सीएम एक साथ विश्वास प्रस्ताव रखेंगे और उस पर एक साथ वोटिंग होगी।
उत्तर प्रदेश में एक और तस्वीर दिखाई दी जहां पर विधानसभा अध्यक्ष केशरीनाथ त्रिपाठी के अगल-बगल दो मुख्यमंत्री बैठे थे, एक जगदम्बिका पाल थे, एक कल्याण सिंह थे। दोनों के सामने ही वोटिंग हुई उस वक्त जो वहां पर विधायक थे, और उस वोटिंग में एक सौ छियानवे वोट मिले जगदम्बिका पाल को और 225 वोट कल्याण सिंह को मिले। हालांकि बसपा ने यह भी कहा कि उनके कई विधायकों ने कल्याण सिंह के बीजेपी के समर्थन में वोट दिया है और उनके मतों को खारिज किया जाए, लेकिन वो 12 वोट ऐसे मत थे, उन्हें हटाया भी जाता तो भी कल्याण सिंह को 213 वोट मिले थे, जो उनको बहुमत साबित करने के लिए काफ़ी था।
तो विधानसभा के अंदर दो मुख्यमंत्रियों की कुर्सी लगाई गई और सात आठ कैमरे लगाए गए, पर्यवेक्षक मौजूद थे और उनके बीच में जब वोटिंग हुई तो कल्याण सिंह की सरकार को 225 वोट मिले थे, जबकि 212 वोट चाहिए थे उनको बहुमत के लिए, जब लेकिन उससे ज़्यादा वोट उनको मिल गए। और जग जो विपक्ष था कल्याण सिंह के खिलाफ, जिसमें पाल साहब भी थे, उनको कुल एक सौ छियानवे वोट मिले, जिसमें समाजवादी पार्टी, कांग्रेस, बसपा, इस तरह के तमाम दलों की पार्टियां शामिल थीं।
26 फरवरी की सुबह विधानसभा में वोटिंग की प्रक्रिया शुरू हुई। सुप्रीम कोर्ट के आदेश के अनुसार सदन में 16 कैमरे लगाए गए। लेकिन सबसे मजेदार बात जो इस फ्लोर टेस्ट की थी वो ये कि विधानसभा स्पीकर केसरीनाथ त्रिपाठी के दोनों तरफ दो कुर्सियां लगाई गई थी और उन पर दोनों मुख्यमंत्रियों को बैठाया गया था। शाम तक 425 सदस्यों की विधानसभा में कंपोजिट फ्लोर टेस्ट का नतीजा आया तो जगदम्बिका पाल की सीएम के तौर पर दावेदारी खत्म हो चुकी थी। 225 विधायकों ने कल्याण सिंह के पक्ष में, जबकि एक सौ छियानवे विधायकों ने जगदम्बिका पाल के पक्ष में वोट किया। इस दौरान बीएसपी के 13 विधायकों के वोट को स्पीकर ने रद्द कर दिया था। इस तरह से कोर्ट के हस्तक्षेप के बाद पाँच दिन तक चले इस घटनाक्रम का पटाक्षेप हुआ। उस समय आर एस माथुर उत्तर प्रदेश के मुख्य सचिव हुआ करते थे। उन्होंने अपनी किताब craft of politics power of patronage में लिखा है, जगदम्बिका पाल इस बात पर अड़ गए कि जब तक उन्हें हाईकोर्ट के आदेश की प्रति नहीं मिल जाती जिसमें उनकी नियुक्ति को गैर कानूनी बताया गया है, वो अपने पद से इस्तीफा नहीं देंगे। वहीं दूसरी तरफ बीजेपी के कुछ विधायक जगदम्बिका पाल को जबरदस्ती मुख्यमंत्री कार्यालय से बाहर निकाले जाने पर आमादा थे। कुछ लोगों का मानना था कि कल्याण सिंह के दोबारा मुख्यमंत्री बनाए जाने के बारे में राजभवन से आदेश जारी होना चाहिए। जब मैंने इस बारे में कानूनी अधिकारी एन के मल्होत्रा से सलाह ली तो उन्होंने कहा कि अगर अदालत ने जगदम्बिका पाल की नियुक्ति को अवैध ठहराया तो इसका मतलब यह हुआ कि कल्याण सिंह का कार्यकाल बीच में टूटा ही नहीं। इन परिस्थितियों में वो अभी भी मुख्यमंत्री हैं। सवाल उठा कि इस संदेश को मीडिया और प्रदेश की जनता तक कैसे पहुंचाया जाए। माथुर ने अपनी किताब में लिखा कि काफी कुछ सोच विचार के बाद इसका यह हल निकाला गया कि कल्याण सिंह मंत्रिमंडल की बैठक बुलाए और उसके बाद एक प्रेस नोट जारी हो जिससे सारी स्थिति स्पष्ट हो जाए। कल्याण सिंह इसके लिए तुरंत तैयार हो गए और जगदम्बिका पाल भी मुख्यमंत्री के कक्ष से बाहर आ गए। उधर लोकसभा के चुनाव के नतीजे भी आ चुके थे, जिसमें किसी भी दल को बहुमत नहीं मिला था। राष्ट्रपति ने सबसे बड़े दल बीजेपी को सरकार बनाने का न्योता दिया और अटल बिहारी वाजपेयी देश के प्रधानमंत्री बने। ऐसे में यूपी के तत्कालीन गवर्नर रोमेश भंडारी को यह एहसास हो गया था कि अब उनका पद पर बने रहना संभव नहीं हो पाएगा, इसलिए उन्होंने खुद ही राज्यपाल के पद से इस्तीफा दे दिया।
रोमेश भंडारी ने भी एक किताब लिखी थी एज I saw it. उन्होंने उसको जस्टिफाई भी किया। उन्होंने कहा कि उस वक्त उनके पास जो दस्तावेज थे, उनके पास जो सबूत पेश किए गए थे, उसके बिना पर उन्होंने फैसला लिया था। और उस वक्त चूंकि मायावती वो नाराज तो थी ही कल्याण सिंह से, खुद मुलायम सिंह यादव जो संभल से चुनाव लड़ रहे थे और डीपी यादव उनके बरक्स थे, चुनाव लड़ रहे थे उस वक्त लोकसभा का, तो मुलायम सिंह यादव भी नहीं चाहते थे कि कल्याण सिंह मुख्यमंत्री रहते हुए ये चुनाव हो। तो ऐसे में ये माना जा रहा है कि एक बड़ी एक साजिश रची गई थी जिसमें विपक्ष के तमाम नेता शामिल थे। आ, उस वक्त आ, नरेश अग्रवाल जो लोकतांत्रिक कांग्रेस के मुखिया थे वो उप मुख्यमंत्री तो बन गए, लेकिन जगदम्बिका पाल के पैरों से जमीन तब खिसक गई जब यही नरेश अग्रवाल वापस बीजेपी में शामिल हो गए, बीजेपी के पाले में चले गए।
रोमेश भंडारी ने अपनी किताब एज I saw it में जगदम्बिका पाल को सीएम बनाए जाने पर लिखा, मेरे सामने जो दस्तावेज और सबूत पेश किए गए थे उनके आधार पर ही मैंने फैसला लिया था। वक्त का पहिया देखिए कैसे घूमता है। कल्याण सिंह की सरकार में मंत्री रहते हुए उनका साथ छोड़ खुद सीएम बने जगदम्बिका पाल ने साल 2014 में लोकसभा चुनाव से पहले कांग्रेस पार्टी छोड़ दी और बीजेपी में शामिल हो गए। पाल डुमरियागंज से कांग्रेस के सांसद थे। 2014 के चुनाव में भी वो डुमरियागंज से ही मैदान में उतरे, लेकिन बीजेपी के टिकट पर, और तब से लेकर अब तक वो बीजेपी के ही सांसद है।